उशोधी लेक्चर दो तरांदिया मौता हन मुटे अर्थांच एस तरांदा हर एक व्यक्ति दी मौत बड़ी निजी दी परस्नल है जिस तरांद तो अड़े दस्खत वखरी हनों से तरांद तो अड़ी मौत वखरी है तो अड़े अंदर दा काश दा एक है लेकिन तो अड़े वेड़े आंदी कंद वखवख है वखवख टंग है फेर वी मुटे अर्थांच दो ही से हो सक दे हन ते ओ दो वे भाजन कीमती हन एक ता जाग्य होई व्यक्ति दी मौत ते जाग्य होई यानि ओ जी ने मरंतों पहला मौत नों सविकार कर लिया है जेड़ा मरंतों पहला मर गया ते दो जी मौत सुत्ते होई व्यक्ति दी मौत है तो अड़े उते निर्बर है कि तुसी के में मरोगे क्योंकि तुसी जीवें जीवें तुसी मरोगे मौत तु अड़े पूरे जीवंदा सार निचोड नतीजा होएगी निश्पती होएगी जेकर तुसी गल्थ जीवें तुसी गल्थ मरोगे जेकर तुसी सम्यक जीवें सम्यक मरोगे जेकर तुसी छड़ दे होई जीए, तो मौद दे पहला तुसी वो सब छड़ी देता होईगा, जेडा कंडा तो अड़े तो खोल या जानवल है, तुसी खुदी छड़ के बेड़ी विच बैठ कैसी, तुसी त्यारी सी कद पाल खुल जाए, कद इशारा मिले, कद बेड़ी यात्रा ते निकल जाए, त्याग दा इन नहीं अर्थ है, त्याग दा अर्थ कर छड़ के पज जाना नहीं, ना दुकान छड़ जाने, त्याग दा अर्थ इन नहीं है, के तुसी जित्थे भी होगो, जिस हालत विच भी होगो, उस वेचे ने खुब ना जाना के जदो खो तो अडे अंदर दी द्रिष्टी की है। जेडा व्यक्ती सन्यासी द्रिष्टी की है। जेडा व्यक्ती सन्यासी द्रिष्टी की है। फरीद दे वचन समचा जानगी। बेरा जबर विछोड़े दिया अगनाल मेरा अंग-अंग जाल रहे है। ते मैं अपने हथा नो मरोड़ दी है। प्रीतम नो मिलन दी लालसा ने मैंनो बावली बना देते है। तप तप लोई लोई हाथ मरो रो। बावल होई सो सो लो रो। ये तो पहला फ्रीत ने के है कि इकज़े कडियां दी है जद आशिक मशूक हो जानद है। इकज़े कडियां दी है प्रेम दे जवार दी जद के प्रेमी प्रेमिका हो जानद है। उन्हे सारे वचन फ्रीत प्रेमिका दी पांती कर रहे है। उन परमातमा प्रेमी है, फरीद प्रेमी का, परमातमा पुर्श है, फरीद इस्तरी है, ये उसकड़ी दे बाद देवचनहन ख्याल रखना नहीं तो तो अनों हैरानी होएगी, कि फरीद अचानक इस्तरी दे टांगनाल क्यों बोलना लगा? मैं तो अनु आख्या कि ज़द तुसी परमात्मादी प्रेम शुरू शुरू चुतर देऊ तद तुअड़ा प्रेम भी अकार्मक हमला करन वर्गा हुंद है तुसी इस तरह अजान देऊ जवें परमात्मादी कोई हमला कारदरता होगी कोई तावा बोल देता हो तो अड़ी प्रार्थना वी हमले वाली हुंदी है तो अड़ी पूजा वी हमले वर्गी हुंदी है सुबावक है लेकिन जिवें जिवें तो अनु पूजा दे प्रार्थना दा अनंध मिलना शुरू हुंद है जिवें जिवें तो अनुए समझ चांद है कि मेरी हमले दा पाव ही मेरी पूजा दी कमी है मेरी हमले दा पाव ही प्रार्थना मेरी दा दोश है जिवें जिवें तो अनुए समझ चांद है हमले दे पाव दे कारण ही मेरी पूजा दे दीवे चोह नेरा निकल दै परकाश नहीं निकलदा हम ले दे पावकारन मेरा हंकार मजबूत बढ़िया पूजा हुएगी कि में प्रार्थना हो ईगी मेरा हंकार मेंनो मंदर दे अंदर आ ओन कि में देगा मंदर दे अंदर ताधी परवेश हुनदा ज़िते तुसी जुतियां लाओं दे उठी छड़ां दे उ हंकार नू बंगाल चिक पुराणी बावलान दी कता है कि एक व्यक्ती बिंदराबन दी यात्रा नू गिया बॉन पग्दाली बिंदराबन परमात्मादा कार है डेकुंट है इस सब छड़ देता है इसने सब त्याग कर देता क्योंकि उस परमात्मादी कर तक जान की लजाया जा सकते है परमात्मादी कर दी यातरा था जही है जुमें कोई पहाड उते चड़ दा है जिमें जिमें उचाई वद्धिया तिमें तिमें पार खोड़ा करना पेंदा है क्य सारा पार छोट जान्द है। स्वाल नहीं सी लेकिन परमात्मा दे मंदर्च बिना इश्नान्तों कि में प्रवेश करांगा। ओ दर्वाजे ते खड़ा हो गया मंदर दे। लेकिन द्वार पाल ने दोहां हथा नलो नो दर्वाजे ते रोक देता दे किया। अंदर नहीं जा सकेंगा। अंदर ता ओही जानदा जिदे कुछ भी न होवे। वो बॉल हसन भी लगा ते रोन भी लगा। वो हसन लगा कि तू भी पागल मलूम होंद है। मेरे कुछ की बचया है। एक पोटली है। एस एक जोड़ी कपड़ी हन सिर्फ ओ भी मेरे लिए नहीं है। वो भी इसलिए के मंदर्च बिना इश्नान कीते के में जा सकांगा। और मेरे कुछ भी नहीं है। इसलिए तेरी गालते हसा भी होंदा है। तेरी गालते रोंदा भी है। जिकर तू अंदर ना जान देता ता हुनकी होएगा। इसे ही कास ना ली ता तुर्दा रहा। उस द्वार पालने क्या तेरी पोटली ते जेकर कपड़े ही हुन देता मैं जान देता। बहुत सूख हमहंकार लुकिया है। कि बिना इश्नान कीते तु के में जाएंगा। ये भी परमात्मा दा सुआल नहीं है। परमात्मा दा तु उन्हों बिना इश्नान कीते भी सविकार कर लाएगा। उसले ही तुसी सदा इश्नान नहीं हो। इश्नान कीते ही होया है। उसले ही अपवित्तर कुछ होया ही नहीं है। लेकिन तुसी बिना इश्नान कीते के में जाओगे। तुस्सी ते ओवी बिना इश्णान कीते जाओगे नहीं, ये तो अड़ी हंकार नू गल नी जच दी, पोटलीच कपड़े ही हुन देता चले जान देंदा, पोटलीच पारी हंकार तु रखे है, इनू छाड़ा, मंदर दे द्वार तद तक नहीं खोल सकते, जा तक तुसी अ पाईबल, कुरान, गीता, तो तुसी कुछ लेना नहीं है, तो अड़ी पूजा, अर्चना, ते तो अड़ी टांग भी दिया शैलिया, ये भी नहीं तो अड़ा पगवान, किसे दा कृष्ण पगवान है, किसे दा महावीर, किसे दा बुद्ध, जेड़े बुद्ध नू पगवान मन देया, क्रिश्चन दे सामने सिर नहीं चकवान दे, अपड़े अपने पगवान दे सामने लोग सिर चकवान दे, एवें हर केसी एरे गेरे नत्थु खेरे दे पगवान मोरे सिर चुका दे, मैं बहुत वरेयां तक जबलपूर चरिया, उथी एक वारी गणपती विस सर्जन दे वेले को वो डीच्चन जट खड़ी हो गई, नियम सी जद्वी गणपती विस सर्जत होंदे ता जड़ी शुबा यात्रा निकल दे, ओस तो ब्रामना दे महले ते गनेश सब तो अगे, फेर इक तो बाद एक होर सार्यां दे गनेश होंदे, एक साल ब्रामन दे गनेश नू आँच थोड़ी देर हो गी ते जलूस नू ता समय ते निकल नहीं सी, क्योंके उस समय उनू के ते पुझदा सी वे सर्जन दे लेई, एसले जलूस ता निकल गया, ब्रामन बाद चे पुझजे, बहुत उपद्दर माच गया ते उना विचकार रा दे जड़ी गल होई, बहुत मज़े दी सी, वो आदमी दे से बांद ची बहुत खबर दिन दी है, होया इए कि चमारा दे गनेश अग्य हो गई, उन चमारा दे गनेश दी कोई हैसियत, तब ब्रामन ने क्या हटाओ चमारा दे गनेश नू के छे, अपनी अपनी हैसियत नाल रह ठीक है, देर पामें हो जाए, लेकर ग्रेश ताम बामना दे ही अग्ये होंगे। चुकांचे जेकर मजा आगया होंदा ता तुसी कहन दे चलो, मस्ज़े देबाने चुक जावांगे। एथे क्रिशन देबाने चुक जावांगे। एक पिंड़िच ठेरिया हो थे के जैन मंदर है। उस ते चगड़ा चलता है वरियांतो, मुकदमे है, लठ बाजी होगे। जेन अहिंसक हन लठ बाजी होंदी है। दो दाल हन स्वेतांबर ते दिगांबर दे। दो हंच लठ बाजी होगे। हालत तो तक होगे के पुलिस नू उना दे पगवान उते जंद्रा मारना पया। मैं पुछा है के तुसी ता दो में अहिंसक हो। उना ने क्या अहिंसक होना ठीक है लेकिन जद पगवान दी सुरख्या दा स्वाल हुए ता चाहे जान रहे के जाए मर जांगे, मिटा दे आंगे पर पगवान दा स्वाल है। मैं अनु अख्या मैं सुने है के पगवान तो अड़ी सुरख्या कर दा है। तुसी कदों तो पगवान दी सुरख्या करन लगे। ते जे कर पगवान दी सुरख्या तो अड़ी हत्थां ज पह जाएगी ते पगवान बहुत मसीबच पह जाएगा। तुसी अपनी सुरख् दी तलाश है, ते हुन तुसी होर उल्टाओ पदर ले ले ले, लबन गैसी सुरख्या करनवाले नू ते तुसी खुदी सुरख्या करनवाले बन बैठे, और चगड़ा की है, चगड़ा जे आप बचकाना है के सिर्फ तार में अन्यानू वखाई नहीं पेंदा, जिना दे जिदा दिगंबर कर दिया, कोई खास पारी फर्क नहीं है, जरा के जिना फर्क है, वो फर्क है कि स्वेतांबर खुली आखवाले महावीर्दी पूजा कर दिया, दिगंबर केंदी है कि तीर थंग करतां बंद अक्खा किती, त्यान मगन खलोती हान, अंतर मुखी हान, ये सादक दी गाला, क्या आख बंद करे, त्यान करे, सिद्दी था नहीं, शिद्दी था आख खुल गई, हुन की है, अखी खुल गई ता हुन बंद करन दा, स्वाल किती है, ये ता रात ए टुरन वळे हान गाला है, ये चगडा है, सो एक मंदर चपूजा कर दी हान, एक की लेकिन वक्त बन रख्या है, बारा वजे तक दिगंबर पूजा करने गई, तब बंद अख्वाले पगवान दी, उन पत्थर दिया मूर्तिया हैं, उन अधिया बंद अख्वान सानी नल खोलिया नहीं जा सकती हैं, उपरों इन चूठी आख्वान चिपका दे हैं, उपरों सुथिए करने जाँ से tari हैं, रृफ पंदे हैं, ऊठ्यारों वेकिने पूजा करने तक दो मूजा कें, तक दो मूजा करने, हो पंद अख्वान की थोड़ा सुचछ, सवेतामल्चि अँवान चैनिया, जे कर तोनों महावीर तो लेना देना हुंदा ते दो में गलां गल था ना ता महावीर ने चौवी कंटे अखां बंद की तिया हुंगे ते ना महावीर ने चौवी कंटे अखां खुलिया हुंगे दिने ही जाक दे ही, जिने जाक दे ही, खोल सो कई टो डगा डगा, आधीं म्रधा अक रुख जान दे, तो सिमें बाणाधा घली, तक भनें सानधा दे, अनौन नो धी दोकन्टी, ऐसी तरह, चेतना दी अंतरमुकता थी, बार मुकता थी, जिमें स्वास अंदरः ऋंदी आ, बार जानधी आ, विछ चेतना भी अंदर ओंदी कारणा, भाय जानधी जीने दोना दी मद्वेच अपने नू साध бытьली ag वही सिद्ध है, चिड़ा एक कोई ची जकड गया है, वही पंगू है, लेकिन तो अड़े पगवान असल ची पगवान नहीं है, तो अड़े हैं, इसली पगवान हून दे कारण, पगवान हून दे ता गाल हूर हून दे, ताता तो अनुव मस्टित वीच भी पछान चा जान जेते कोई मूर्थी नहीं सी, तुसी कहन दे पगवान थी निराकार हून कॉल का यह, परिशन मदर जान दे, तुसी महावीर तैंसले समय ना पगवान हून नहीं दी तुसी अपने हंकार दे सामने चोको दियो, अच्छा हंदा तुसी क्यों वेर्थ दिया मूर्तिया मना दियो, तुसी शीशा लालो कार्चो से चपने नुवेक, अपना रूप नी हारो, पूजा दे थाल सजाओ, आरती उतारो, कटो काड सचाईता होएगी, तो अडेस वांच कटो काड चूरता नहीं होएगा, उस एक फाइदा है, यह फाइदा यह है कि बहुतिया मूर्तियां दी जरूरत नहीं रहेगी, तुसी जदे उतारो, मूर्ति दी पूजा ता तुसी रहोगी, तो अड़ी पतनी उतारेता दो रहेगी, तो अड़ा मुंडा दो रहेगा, ए मूर्तियां नहीं तो अनू तो खा देता है लेकिन है नू तो अडियां ही मूर्तियां तन्वाद